दोस्तों, बॉलीवुड के दबंग खान ने अपनी आने वाली एक फिल्म को लेकर लिया है एक ऐसा फैसला जिसकी चर्चा बॉलीवुड में बहुत ही जोरों शोरों से होने लगी है। ये कहते हुए कि भाई दबंग खान जैसा दिलदार इस वक्त बॉलीवुड में कोई दूसरा है ही नहीं। तो भाई क्यों कही जा रही है दबंग खान को लेकर ये बात है और क्या फैसला लिया है दबंग खान ने अपनी इस फिल्म को लेकर, चलिए मैं आपको बताता हूं इस छोटे से रिपोर्ट के माध्यम से। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नरेंद्र और मैं आपके लिए लेकर आया हूं और एक खास रिपोर्ट जो जुड़ी हुई है बॉलीवुड के सदी के रियल मेगा स्टार यानी कि दबंग खान Salman Khan की आने वाली उस फिल्म से जिसको लेकर भैया उन्होंने खबरों का बाजार अभी से गर्म कर दिया है। दोस्तों आपको तो पता ही है कि इन दिनों दबंग खान अपनी आने वाली कई सारी फिल्मों को लेकर चर्चाओं में है और भाई उन्हीं फिल्मों में से एक फिल्म है भाईजान, जो कि भैया नाडियाडवाला प्रोडक्शन हाउस के तहत बनाई जाने वाली है। और इस फिल्म को लेकर ये जानकारी ऑलरेडी हम लोगों ने आपको दी है कि भाई ये जो फिल्म है वो 2022 में भैया फ्लोर पर चली जाएगी। और भाई इसी फिल्म को लेकर दबंग खान ने एक ऐसा फैसला लिया है जिसको सुनने के बाद भैया वो बात फिर से दोहराई जाने लगी है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे कि भाई दबंग खान जो है वो नेचर से एक नारियल की तरह हैं, यानी कि भैया ऊपर से कठोर और अंदर से नरम, यानी कि उनसे अगर आप प्यार से कुछ भी मांगो तो भैया वो दोस्तों के लिए कुछ भी कर गुजर सकते हैं। और भाई इस बार भी उन्होंने कुछ ऐसा ही किया है, यानी कि भैया इस कोरोना काल में फिल्म इंडस्ट्री की हालत क्या है ये तो किसी से छुपा नहीं है, यानी कि भैया लगातार दो सालों तक सिनेमाघर बंद होने के बाद अब जाकर सिनेमाघर खुले हैं और धीरे धीरे फिल्में जो हैं वो बॉक्स ऑफिस पर भैया अपना वजूद पाने की कोशिश कर रही है। यानी कि भैया बॉलीवुड जो है वो कहीं गुम होती नजर आ रही थी ओटीटी प्लेटफॉर्म पे, लेकिन जैसे ही सिनेमाघर खुले हैं उसके बाद से बॉलीवुड का जो वजूद है वो दिखने लगा है बॉक्स ऑफिस पर। और भाई बॉलीवुड के इसी वजूद को बनाए रखने के लिए अब बॉलीवुड के बड़े-बड़े कलाकार भी एक दूसरे के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चल रहे हैं। और भाई इसी कड़ी में Salman Khan ने भी एक बहुत बड़ा फैसला लिया है भाई भाईजान को लेकर, यानी कि इस फिल्म को लेकर यह जानकारी हम लोग के सामने आ रही थी कि इस फिल्म के लिए Salman Khan को जो साइनिंग अमाउंट मिलने वाली थी वो थी लगभग डेढ़ सौ करोड़ की, यानी कि इस फिल्म के लिए उनको इतना अमाउंट मिलने वाला था। लेकिन साजिद नाडियाडवाला ने उनसे ये अपील की कि आप अपने फीस में थोड़ी सी कमी करें और साजिद नाडियाडवाला के उस बात को सुनते ही दबंग खान ने देरी ना करते हुए अपने फीस में से 25 करोड़ रुपए कम कर दिए। ऐसी खबर निकल के आई है बॉलीवुड के गलियारों से। और भाई इस फिल्म को लेकर यह बात भी कही जा रही है कि भाई अगर ये फिल्म प्रॉफिट में जाती है तो दबंग खान को इस फिल्म के प्रॉफिट में से भी हिस्सा मिलेगा। तो दोस्तों आप अपने कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा कि भाई दबंग खान को लेकर जो बातें कही जाती है बॉलीवुड में कि भाई वो नेचर से एक नारियल की तरह है, यानी कि भैया ऊपर से सख्त और अंदर से नरम, तो क्या आप इस बात पर यकीन करते हो? अगर नहीं तो आप अपने कमेंट के माध्यम से हमें जरूर बताइएगा। तो बॉलीवुड से जुड़े और भी कई सारे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल ViralNewsJunction को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और हमारे अपडेट्स को जानने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाइएगा।